Welcome dear rockers, आज हम देखने वाले हैं लॉक्ड अप मूवी की शुरुआत में हम मलोरी नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि साउथ ईस्ट एशिया के एक शहर में अपने अंकल के साथ रहती है। अब क्योंकि मलोरी एक अमेरिकन है तो उसके स्कूल की लड़कियां मलोरी को हमेशा बुली करती रहती हैं। इनमें से नैनीता नाम की एक लड़की मलोरी को पकड़कर बुरी तरह मारती है और फिर वो मलोरी का वीडियो बनाकर उसे ऑनलाइन अपलोड भी कर देती है। साथ ही वो मलोरी को काफी बुरा भला और काफी सारी गंदी बातें सुनाती है। अब जब पानी सर के ऊपर चला जाता है तो मलोरी को बहुत गुस्सा आता है और वो एक डंडे से वार करके नैनीता का सर फोड़ देती है, जिस दौरान एक आदमी मलोरी को रोकता है और इन सब के कारण मलोरी को पुलिस स्टेशन जाना पड़ता है क्योंकि नैनीता को काफी गहरी चोट आ गई थी। फिलहाल मलोरी के अंकल उसे पुलिस स्टेशन से बेल करवाते हैं और साथ ही बताते हैं कि तुम्हें उस स्कूल से निकाल दिया गया है। वो मलोरी को समझाते हैं कि मैं जानता हूँ तुमने पहले वार नहीं किया होगा, लेकिन ये अमेरिका नहीं है, हमें यहाँ संभल कर रहना होगा और तुम्हें भी यहाँ रहने की आदत डालनी होगी। इतना कहकर वो बाहर चला जाता है। ये सब कुछ मलोरी के लिए एक बुरे सपने की तरह होता है और उसे समझ में नहीं आता कि वो करे क्या। फिर मलोरी अपनी जिंदगी को खत्म करने का फैसला करती है और वो नींद की ढेर सारी गोलियां खा लेती है, जिससे वो तुरंत बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो वो खुद को हॉस्पिटल में पाती है। खैर मलोरी ने नैनीता को चोट पहुंचाकर छोटा ही सही लेकिन क्राइम तो किया है, इसीलिए जज उसे विमेंस करेक्शनल फैसिलिटी में रहकर अपनी दो साल की सजा पूरी करने के लिए कहते हैं। दरअसल ये फैसिलिटी एक तरह से टीनेज लड़कियों की जेल ही है, पर अब सजा हुई है तो ना चाहते हुए भी मलोरी को इसे भुगतना ही पड़ेगा। इसलिए टॉम उसे फैसिलिटी में लेकर आता है, जहां मोना नाम की एक लड़की इन लोगों को उस जगह की साफ सफाई दिखाते हुए वार्डन जेनिफर के पास लेके जाती है। फिर जेनिफर टॉम को यकीन दिलाती है कि ये सिर्फ नाम की जेल है, यहाँ सभी के साथ अच्छा व्यवहार किया जाता है, आप चिंता मत कीजिए। टॉम भी मलोरी से कहता है कि तुम चिंता ना करो, बस कुछ ही दिनों की बात है, मैं तुम्हें यहाँ से जल्दी से छुड़वा लूंगा। फिलहाल टॉम के जाने के बाद अचानक से मोना का भी मलोरी के प्रति बिहेवियर एकदम से बदल जाता है। वो मलोरी को उसके सेल तक लेकर जाने लग जाती है, जिस दौरान हम इस जेल की असली तस्वीर देखते हैं जो कि टॉम के आगे मोना ने नहीं दिखाई थी। मलोरी देखती है कि यहाँ की हालत तो बद से बदतर है और यहाँ पे काफी खतरनाक और पागल लड़कियां सजा काट रही हैं, जिनमें से एक रेजा होती है। वो पूरी तरह से एक साइको है जो कि मलोरी को देखकर उसे परेशान करने लगती है। जब मोना भी मलोरी की मदद नहीं करती तो एक लड़की ये सब कुछ देखकर रेजा को मलोरी से दूर करती है। फिर मोना मलोरी को लेकर उसका कमरा दिखाती है जिसमें पहले ही कई लड़कियां हैं। मोना मलोरी को वहां सभी के सामने कपड़े बदलने के लिए मजबूर करती है, जो कि बेचारी मलोरी को ना चाहते हुए भी करना पड़ता है। फिर इसके बाद खाने का समय हो जाता है, जब मलोरी को देखकर एक केट नाम की लड़की उसे अपने पास बुलाकर बैठाती है, जिस दौरान मलोरी देखती है कि रिजा उसे लगातार घूरती जा रही है। केट कहती है कि रिजा इस जेल की पागल कैदियों में से एक है, वो बहुत ही डेंजरस है, इसलिए उससे तुम्हें दूर रहना होगा। उसने अपने पूरे परिवार को ही जान से मार दिया था, बाकी तुम भगवान से ये मांगो कि तुम्हारी फाइट कभी रिजा से ना हो। यहाँ मलोरी केट को बीच में रोकते हुए कहती है कि तुम किस फाइट की बात कर रही हो। इस पर केट कहती है कि ये जेल या फैसिलिटी सिर्फ नाम के लिए है, यहाँ हर तरह के गलत और गैर कानूनी काम होते हैं। हर हफ्ते यहाँ दो लड़कियों के बीच फाइट करवाई जाती है जिसमें काफी पैसे लगते हैं। इससे जज से लेकर पावर में बैठे सभी लोग पैसा कमाते हैं। अब ये चीज सुनकर मलोरी कहती है कि मैं फोन करके ये सब कुछ अपने अंकल से बताने जा रही हूँ, जिस पर केट उसे ऐसा करने से रोकती है। वो कहती है कि ये लोग बहुत ही खतरनाक है, अगर इन्हें भनक भी लग गई तो वो तुम्हें और तुम्हारे अंकल को मारकर कहीं दफना देंगे और किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। अब ये दोनों बातें कर ही रही होती है कि तभी फिर से रिजा मलोरी को परेशान करने के लिए आ जाती है, जिसे इस बार केट रोकती है, पर रिजा केट से डरती नहीं और जब दोनों लड़ने ही वाली होती हैं तभी गार्ड आकर उन्हें रोक लेता है। अब केट के मना करने के बावजूद मलोरी टॉम को कॉल करके कहती है कि ये जगह बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, आप मुझे लेकर यहाँ से जल्दी चलो। बाकी वो जब और बताने लगती है तो गार्ड उसे फोन रखने के लिए चिल्लाने लगता है, इसलिए डर कर मलोरी फोन रख देती है। फिर मलोरी को जेनिफर बुलाती है जो कि उसके सामने एक पेपर पर साइन करने के लिए कहती है। मलोरी देखती है कि उसमें इंग्लिश नहीं बल्कि कोई और ही भाषा लिखी हुई है, तो वो साइन करने से इनकार कर देती है। वो कहती है कि इसके लिए मुझे पहले अपने अंकल और लॉयर से पूछना पड़ेगा। जेनिफर बड़े ही प्यार से कहती है इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे तुम गलत समझो, बाकी तुम जब तक इस पर साइन नहीं करोगी तब तक तुम्हारी सजा नहीं गिनी जाएगी। अब अगर लॉयर वगैरह के चक्कर में पड़ोगी तो इसमें करीब तीन से चार महीने का समय तो लग ही जाएगा और यहाँ का सिस्टम और सिस्टम के खिलाफ कोई नहीं जा सकता, इसलिए इस पर साइन कर दो, इसमें ही तुम्हारी भलाई है। बेचारी सीधी साधी मलोरी उसकी बातों में आकर उस पेपर पर साइन कर ही देती है। फिर मलोरी साइन करने के बाद जेनिफर से कहती है मुझे यहाँ कुछ लड़कियां काफी परेशान कर रही है। इस पर जेनिफर कहती है उनकी परवरिश ऐसे ही थी इसलिए वो ऐसे हो गई, उन्होंने अपना ज्यादातर समय गरीबी में काटा है। बाकी तुम चिंता ना करो, मैं गार्ड से बोल दूंगी, वो ध्यान देंगे कि तुम्हें कोई भी परेशानी ना हो। ये सुनकर मलोरी उसे थैंक यू कहकर चली जाती है। फिर अगले दिन मलोरी के पास मोना आती है। वो मलोरी से कहती है कि यहाँ अगर रहना है तो काम भी करना पड़ेगा, समझी? तुम बताओ तुम करोगे क्या? या तो तुम टॉयलेट साफ कर सकती हो या फिर जमीन को घिसकर साफ कर सकती हो, बताओ तुम दोनों में से क्या करना चाहती हो। मलोरी जमीन वाला काम चुनती है। इसके बाद उसे जमीन घिसने के लिए कुछ दिया जाता है जो काम इतना आसान नहीं होता। यहाँ मलोरी का सामना फिर से रिजा से होता है जो मलोरी से कहती है आखिर तुम्हें कब तक केट बचाएगी। इतना कहते ही रिजा मलोरी को एक जोरदार पंच लगाती है जिससे मलोरी के नाक से खून आ जाता है। यहाँ मलोरी देखती है कि ये सब रिजा गार्ड के सामने ही कर रही है। काम खत्म करके जब मलोरी वापस आती है तो उसकी नाक की चोट को देखकर केट समझ जाती है कि उसे रिजा नहीं मारा है, इसलिए वो मलोरी के लिए रिजा से लड़ने जाती है, जिन्हें इस तरह लड़ते हुए देखकर वहाँ जेनिफर आ जाती है। वो रिजा और केट को इसके लिए सजा देने का फैसला करती है। फिर गार्ड्स दोनों को पकड़ कर लेके जाते हैं। काफी देर रात में केट को उसके सेल में वापस छोड़ दिया जाता है जिसकी हालत काफी खराब होती है और उसकी खराब हालत को देखकर मलोरी को इतना तो समझ में आ चुका है कि यहाँ रहना इतना भी आसान नहीं है। इसी बीच वहाँ पर जेनिफर आती है। वो मलोरी से कहती है कि ये तुम्हारी वजह से ही हुआ है, है ना? लगता है तुम्हें कुछ सबक सिखाना पड़ेगा, तभी तुम समझ पाओगे कि यहाँ कैसे रहना पड़ेगा। फिर यहाँ जेनिफर अपना असली रंग दिखाती है। वो एक लड़की से मलोरी को लड़ने के लिए कहती है जो कि मलोरी को बहुत बुरी तरह मारती है। जेनिफर कहती है कि जानती हो अगले दो हफ्ते तुम्हारी पहली फाइट है, तुम अपने आप को थोड़ा मजबूत बनाओ तभी यहाँ पर जी पाओगी। बस यही सबक तुम्हें सिखाने के लिए मैंने ये सब कुछ किया। अब क्योंकि ये फाइट मलोरी को लड़नी ही पड़ेगी, इसलिए वो जिम में जाती है, जहाँ उसे वही लड़की दिखती है जिसने पहली बार मलोरी को रेजा से बचाया था। उसका नाम सुचिन होता है। मलोरी सुचिन से कहती है, क्या तुम मुझे अपनी तरह टफ बनाने में मदद कर सकती हो? सुचिन कहती है कि अगर तुम पूरे एक मिनट तक अपने हाथ को फैलाकर उसमें डंबल पकड़ सकती हो तो मैं तुम्हें सिखाने को तैयार हूँ। लेकिन मलोरी पंद्रह सेकंड्स तक भी वो काम नहीं कर पाती, इसलिए सुचिन उसे सिखाने से मना कर देती है। फिर इसके बाद मलोरी अपने अंकल को फोन लगाने जाती है, जहां मोना उससे कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ रहूंगी और अगर तुमने अपने अंकल को कुछ भी बताया तो वो भी मरेंगे और तुम भी मरोगी। इसलिए मलोरी चाह कर भी उनसे कुछ नहीं कह पाती। अब टॉम मलोरी से कहता है कि मुझे तुमसे मिलने नहीं दिया जा रहा है। पूछने पर ये लोग कह रहे हैं कि तुमने किसी से मिलने से मना कर दिया है। अब मलोरी कहना तो ये चाहती है कि उन पेपर्स पर उन्होंने धोखे से जबरदस्ती साइन करवा लिए हैं, लेकिन वो डर की वजह से ये कहती है कि मैंने वो खुद किया, अब मैं आपसे बाहर निकल कर ही मिलना चाहती हूँ। टॉम कहता है तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें छुड़ाने में लगा हुआ हूँ। और यहाँ मोना के कहने पर मलोरी को फोन काटना पड़ता है। इसके बाद मलोरी को पकड़कर गार्ड्स एक जगह लेके जाते हैं, जहाँ जेनिफर उसे कपड़े उतारने पर मजबूर करती है। वो मलोरी से कहती है कि तुम्हारे पिता इतने अमीर हैं, फिर भी तुम्हारे लिए पैसा नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए अब तुमको उसकी सजा मिलेगी। यहाँ जेनिफर के इशारे पर मलोरी के साथ गार्ड्स वहीं गंदा काम कर देते हैं, जिससे मलोरी पूरी तरह टूट जाती है और वो बाथरूम के शोवर में लटक कर अपनी जान देने की कोशिश करती है, पर शोवर टूटने के कारण वो बच जाती है। जिस बारे में जब जेनिफर को पता चलता है तो वो मलोरी को और भी ज्यादा मारती है। यहाँ वो कहती है कि अब मैंने फैसला किया है कि तुम्हारी फाइट अगले दिन नहीं बल्कि एक हफ्ते में ही रिजा से होगी। मलोरी यहाँ रोते हुए जेनिफर से पूछती है कि आखिर तुम मेरे साथ ये सब कुछ कर क्यों रही हो? जेनिफर का जवाब होता है कि मुझे सिर्फ पैसों से मतलब है, पर तुमसे मुझे वो मिल नहीं रहा है। फिर भी तुम मेरा दिल देखो कितना बड़ा है। मैं चाहती हूँ कि तुम टफ बनो, ना कि अमेरिकन की तरह कमजोर बनो। तुम्हारे जैसे अमेरिकन को सुधारने में मुझे बहुत मजा आता है। हम मलोरी देखती है कि एक लड़की यहाँ के जुल्मों को सहकर इतनी तंग आ चुकी है कि वो अपनी जान दे देती है। उसकी मौत को देखकर मलोरी फैसला करती है कि मैं इस तरह ऐसे हार नहीं मानूंगी, बल्कि अगर मरना ही है तो लड़कर मरूंगी। इसलिए केट उसकी तैयारियों में मदद करती है, जिससे मलोरी पर काफी बदलाव आ जाता है। उसे इतने अच्छे से तैयारी करते हुए देखकर जेनिफर मलोरी की ताकत जांचने के लिए एक दूसरी लड़की से उसको लड़वा देती है, जिसे मलोरी एक अच्छी फाइट के बाद हरा देती है और इससे मलोरी को खुद पर विश्वास भी हो जाता है। एक रात मलोरी जब अपनी दोस्त केट के साथ होती है तो उसे जेनिफर मिलने के लिए बुलाती है। वो मलोरी से कहती है कि तुम्हारे अंकल टॉम ने पैसे तो खर्च किए हैं, लेकिन उन्होंने वो गलत आदमी को दे दिए हैं। इससे उन्हें तुमसे एक बार मिलने का मौका तो मिल गया, मगर उससे ज्यादा उन्हें आगे कुछ नहीं मिलेगा। बाकी तुम्हारे पास यहाँ से निकलने का अब सिर्फ एक ही रास्ता है, तुम रिजा को फाइट में मार दो और तुम्हें मैं यहाँ से जाने दूंगी। और ये मैं तुम्हें ऑप्शन नहीं दे रही हूँ, क्योंकि अगर तुम उसे नहीं मारोगी तो मैं तुम्हें मार डालूंगी।
मलोरी जेनिफर की डील मान ही जाती है। फिर वो मोना की निगरानी में टॉम से मिलने जाती है। टॉम मलोरी से कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम्हारे पापा ने तुम्हें भुला दिया है, लेकिन मैं लगा हुआ हूँ, बस तुम्हें हिम्मत नहीं हारनी है। अब मलोरी कहती है कि यहाँ कर कुछ हुआ या ना हुआ हो, लेकिन एक चीज हुई है, मैं पहले से ज्यादा टफ बन गई हूँ, इसलिए आप मेरी चिंता मत करो। इतना कहने के बाद वो जब वापस जा रही होती है तो बातों ही बातों में मोना उससे कहती है कि तुम्हें लगता है कि तुम अगर रेजा को मार दोगी तो जेनिफर तुम्हें आजाद कर देगी, भूल जाओ, उसने आज तक अपना वादा नहीं निभाया है। पहले तो वो तुम्हें रेजा से जीतने ही नहीं देगी, फिर चाहे तुम जो कर लो। अब उसकी ये बात सुनकर मलोरी समझ नहीं पाती कि वो करे क्या, क्योंकि उसे ना चाहते हुए भी इस फाइट में शामिल होना पड़ेगा। तो वहीं अगले दिन मलोरी अपने काम पर लग जाती है और, और भी कड़ी मेहनत करने लगती है, लेकिन जेनिफर उसे जिम इस्तेमाल करने से मना कर देती है। पर मलोरी अब हार नहीं मानना चाहती, इसलिए वो अपने सेल में ही वर्कआउट करने लगती है। पर इसके मन के अंदर अभी भी कई चीजें चल रही हैं, जिसे सुचिन आकर कहती है कि इस तरह कंफ्यूज रहोगी तो आराम से हार जाओगी, बेहतर यह होगा कि तुम ये समझो कि तुम्हारी असली लड़ाई किसके साथ है। जिस पल तुम ये समझ गई उसी वक्त तुम्हारा रास्ता क्लियर हो जाएगा। तुम्हें मैं या कोई और कुछ नहीं सिखा सकता, तुम्हें अपनी ताकत नहीं दिमाग से लड़ाई करनी है, तुम जो भी करना सोच समझ के करना। दूसरी ओर जेनिफर रिजा से कहती है कि अगर तुमने मलोरी को मार दिया तो मैं तुम्हें आजाद कर दूंगी। ये बात सुनकर रिजा मान जाती है। इधर अब जेनिफर की ऑर्डर्स पर गार्ड्स मलोरी को खाना भी नहीं देते, जिस कारण रात तक उसकी हालत और भी खराब हो जाती है। तभी मलोरी को अपने सेल में एक चूहा घूमते हुए दिखाई देता है, जिसको वो पकड़ने के बाद मारकर खाना तो चाहती नहीं, लेकिन क्या करे, मजबूरी में खा ही लेती है। आखिरकार वो दिन आ ही जाता है जब मलोरी की रेजा से होनी है फाइट। इस फाइट का एक ही नियम होता है कि हार और जीत का फैसला किसी एक की मौत से होगा, जिसके बाद दोनों लड़ना शुरू कर देती है। पहले तो रेजा मलोरी को काफी मारती है, पर बाद में मलोरी रेजा के बालों से ही उसका गला घोंटने लगती है, जिससे रेजा गिर पड़ती है। लेकिन यहाँ मलोरी उसे मारती नहीं। ये देखकर जेनिफर मलोरी से कहती है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तुम्हें इसको मारने में मुश्किल हो रही है। ये कहकर वो मलोरी के हाथ में चाकू थमा देती है और कहती है इसे अभी खत्म करो, क्योंकि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम दोनों को मार डालूंगी और इसे मारने के बाद यहाँ से आजाद हो जाओ। जेनिफर के इतना कहते ही मलोरी रिजा को छोड़कर उल्टा उसे पकड़ लेती है, जिस पर जेनिफर कहती है ये तुम गलती कर रही हो, मैं तुम्हारे परिवार को भी खत्म कर सकती हूँ। ये सुनते ही मलोरी दो बार जेनिफर के पेट में वार करती है। फिर वो एक गार्ड की गन लेने के बाद रिजा समेत सभी कैदियों से कहती है कि जिसे यहाँ से चलना हो मेरे साथ चलो। वो जेनिफर को बंदूक की नोक पर लेकर बाहर जाती है, जिसके पीछे सभी लड़कियां हैं। बाहर आने के बाद मलोरी जेनिफर से कहती है कि तुम्हें मैं नहीं मारूंगी, बल्कि तुमको तुम्हारे बनाए जानवर खुद ही मारेंगे। जेनिफर यहाँ उससे माफी मांगने लगती है, पर मलोरी उसकी एक भी नहीं सुनती और जेनिफर को रेजा और बाकी लड़कियों के हवाले कर देती है, जिससे वो सभी बहुत बुरी तरह मारती है। इसी बीच मलोरी केट के साथ वहां से निकल जाती है। इस दौरान केट उससे पूछती है कि बताओ कहाँ चला जाए। मलोरी जवाब देती है कि अमेरिकन एम्बेसी, जिसके साथ ये मूवी यहाँ पर खत्म होती है। बाकी दोस्तों आपको स्टोरी अच्छी लगी हो, मूवी अच्छी लगी हो, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखें and finally thanks for watching.